Hello what's up and welcome back to my YouTube channel. मैं Sikha, welcome back to Sikha's makeover. तो आज मैं लेके आई हूँ bridal hairstyle, वो भी बहुत ही पतले बालों पे। किस तरह से करेंगे, सबसे पहले हमें करना होगा क्रिम्पिंग। किसी भी हेयर स्टाइल को करने से पहले हमें क्रिम्पिंग करना बहुत ज़रूरी है ताकि बालों में वॉल्यूम ऐड हो जाए। और मैंने क्रिम्पिंग करने के बाद ear to ear section part divide कर लिया है। आगे से आपको बीच वांग करके ear to ear part divide कर लेना है और उसके बाद मैं कर रही हूँ पफ की तैयारी। तो इस तरह से मैं सेक्शन डिवाइड कर लूँगी और सेक्शन डिवाइड करने के बाद पीछे के बालों से मैं स्टार्ट करूँगी बैक कॉमिंग। इस तरह की पतली कम आपको ले लेनी है और पतली कम से आपको करना है बैक कॉमिंग। तो आप देख सकते हो कि मैंने सेक्शन डिवाइड कर लिया और अब मैं ले रही हूँ एक पतली से सेक्शन जो मैंने सेक्शन निकाला उसके अंदर से और स्टार्ट करूँगी बैक कॉमिंग। इस तरह से आपको बैक कॉमिंग करना है और जो आपने कॉम किया है बैक कॉम उसे आपको फिक्स करना है, लॉक करना है स्प्रे की मदद से। मैंने यहाँ पे स्कास्कॉप की टाफ्ट नंबर पाँच स्प्रे मैंने यूज़ किया और इस तरह से फिर बैक कॉमिंग करूँगी नेक्स्ट सेक्शन पे और फिर मैं स्प्रे करूँगी और उसे भी छोड़ूँगी। और आपको बाद में नीट कर लेना है एक बार कम की मदद से, बहुत लाइट हैंड से, ताकि आपने जो बैक कॉमिंग किया वो टूट ना जाए। और इस तरह से आपको बैक कॉमिंग कर लेना है। सिमिलरली हम नेक्स्ट सेक्शन को भी करेंगे। जितना हाइट आपको पफ की चाहिए आप उतना ज़्यादा बैक कॉमिंग करोगे। मुझे बहुत ज़्यादा हाइट नहीं चाहिए तो मैं इतना बैक कॉमिंग कर रही हूँ और अगर आपको ज़्यादा बैक हाइट चाहिए अपने पफ की तो आप ज़्यादा बैक कॉमिंग करोगे। तो इस तरह से बैक कॉमिंग करने के बाद हम उसे फिक्स करेंगे, लॉक करेंगे स्प्रे की मदद से। आप किसी भी स्प्रे का यूज़ कर सकते हो, नोवा गोल्ड या फिर आप यूज़ कर सकते हो इंजो, या फिर आप यूज़ कर सकते हो जो मैं अभी टाफ्ट यूज़ कर रही हूँ वो। तो इस तरह से आपको अपने बालों को नीट भी करते जाना है जब आप बैक कॉमिंग करके उसे लॉक करते हो तो। और फाइनली लास्ट सेक्शन में मैं इस तरह से बैक कॉमिंग करके फिर से उसे स्प्रे के मदद से लॉक करूँगी और फिर नीट कर लूँगी। अब सारे सेक्शन को पकड़ के हमें पिन अप करना है। अगर आपको यहाँ पे पुलिंग टेक्निक करनी हो तो आप यहाँ पे जूड़ा पिन का यूज़ करके उसके बाद आप पुलिंग टेक्निक कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे सेक्शन को लॉक कर रही हूँ और इसके लिए मैं पहले नीट करूँगी और नीट करने के बाद बॉबी पिन की मदद से मैं उसे सिक्योर कर दूँगी। और आप देख सकते हो किस तरह से मैं कर रही हूँ। सेक्शन को नीट कर लूँगी कम की मदद से और फिर नीट करने के बाद मैं यहाँ पे क्रॉस पिन लगा रही हूँ। क्रॉस पिन मतलब एक पिन बॉबी पिन आप लगाओगे लेफ़्ट और एक लगाओगे राइट में, तो वो क्रॉस हो जाएगा और वो वहाँ पे लॉक हो जाता है। इस तरह से अगर आप बॉबी पिन लगाते हो तो वो निकलता नहीं है। और फिर एक बार स्प्रे करने के बाद स्प्रे से आप नीट कर लेंगे और उसके बाद आप कम से भी उसे नीट कर लेंगे। जब स्प्रे लगाते हो आप तो आपकी जो भी ये छोटी छोटी बेबी हेयर्स होती है वो फिक्स हो जाती है और आपके बाल बहुत अच्छे नीट एंड क्लीन दिखता है। तो इस तरह से स्प्रे करने के बाद में अच्छे से एक बार थोड़ा सा हाइट दे रही हूँ अपने बन पफ को और फिर मैं करूँगी आगे के सेक्शन पे वर्क। लेकिन आगे के सेक्शन पे काम करने से पहले आपको अपने टीका में धागा लगा लेना है और पहले आप सेक्शन जो आप डिवाइड कर लोगे और उसके बाद आप tika setting करोगे। कभी भी सेक्शन आगे का सेक्शन पे आप काम कर रहे हो तो उससे पहले आपको टीका सेट करना होता है। तो इस तरह से मैंने धागा लगा लिया है अपने टीके पे, माथा पट्टी पे दोनों तरफ लगाना है और टीका के लास्ट में भी लगाना है। और आप देख सकते हो किस तरह से मैंने टीका में धागा लगाया और उस पर मैंने एक बड़ा सा पिन लगा दिया है, यानी कि आप बोल सकते हो सुई भी लगा सकते हो आप, black heads white head remover जो होता है हम लोग सैलून में यूज़ करते हो उससे भी आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद आप पफ में इस तरह से सेट करने के बाद उसे भी नीट करना होगा और फिर आप उसे धागा को पीछे की ओर बॉबी पिन में सिक्योर कर दोगे इस तरह से, ताकि वो खुले नहीं। और आप देख सकते हो कि मैं किस तरह से कर रही हूँ। यहाँ पे मैं बॉबी पिन के साथ उसे सिक्योर कर रही हूँ और फिर उसे भी मैं लॉक कर दूँगी। मांग टीका के बीच वाले पोर्शन को लॉक करने के बाद साइड वाले को भी मैं धागा से टाई अप कर दूंगी पीछे की ओर, यानी कि चोटी के पीछे मैं धागा से उसे सिक्योर कर रही हूँ। और अब मैं आगे के हेयर्स पे इस तरह से उसे फ्लैट लुक दे रही हूँ ताकि हम मेरी जो सीस फूल है वो बहुत अच्छे से नज़र आए। और साइड के जो लोट लटकन है उसके मैं उसे पहले निकालूंगी कम कम के मदद से। जो भी आपके मोती वगैरह है आपके सीस फूल में उसे आप अच्छे से पहले निकाल लोगे कम की मदद से। और फिर मैं यहाँ पे इस तरह से आपको फ्लैट लुक देना है। इस तरह के सीस फूल में ज़्यादातर फ्लैट लुक ही अच्छा लगता है। आप चाहो तो उसे ट्विस्ट करके भी कर सकते हो। मे बी मैं नेक्स्ट hairstyle में आपको वो भी शेयर करूँ कि किस तरह से हम ट्विस्ट करके करते हैं, लेकिन ये वाला हेयर स्टाइल जो है वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरह से करने के बाद मैं साइड साइड में एक पिन भी इस तरह से लगा दूँगी और उसके बाद मैं कर रही हूँ पीछे के पोनी को टाई अप। इस तरह से एक पोनी बना रही हूँ और पोनी को बनाने के बाद उसे मैं अच्छे से टाइट करूँगी, फिक्स करूँगी पहले ताकि वो अच्छे से लॉक हो जाए। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ बन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप bridal hairstyle करते हो, और बन को भी सिक्योर करना ज़रूरी है। इस तरह से हम बन में पिन लगाते हैं, जूड़ा पिन, इसे फिक्स करते हैं। जब भी आप बन में पिन लगाते हो तो इस तरह से आपको पिन लगाना है पहले सीधा और फिर इस तरह से आपको टर्न कर देना है। तो इससे आपका बन का जो बन है वो लॉक हो जाता है। तो इसी तरह से चारों तरफ से हमें बन को लॉक करना है और लॉक करने के बाद हम यहाँ पे इस तरह से बैक कॉमिंग करेंगे पूरे हेयर्स पे, क्योंकि यहाँ पे हेयर्स जो है बहुत पतले हेयर है, बहुत फाइन हेयर है, बाल लंबे तो है लेकिन बाल बहुत पतले हैं। तो इस तरह से मैं बैक कॉमिंग कर रही हूँ और बैक कॉमिंग करने के बाद सारे बाल को मैं इस तरह से उठाऊंगी और उठाने के बाद मैं इसमें लगाऊंगी नेट।
आप यहाँ पे इस तरह से आप टर्न भी कर सकते हो और फिर फिक्स भी कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे नेट का यूज़ कर रही हूँ। और नेट का यूज़ क्योंकि मुझे फ्लावर लगाना है और फ्लावर लगाने के लिए आपको नेट का यूज़ करना ज़रूरी है। और इस तरह से नेट का यूज़ करने के बाद मैं उसे भी फिक्स करूँगी पिन की मदद से। और आप देख सकते हो कि मैं पिन कैसे यूज़ कर रही हूँ। अगर आप फ्लैट सीधा पिन लगाओगे तो वो कुछ देर बाद निकल जाएगा, वो फिसल जाता है। तो इसलिए आप हमेशा जूड़ा पिन को टर्न करके लगाइए। इस तरह से लगाने से वो लॉक हो जाएगा और फिर वो निकलेगा भी नहीं। और इस तरह से लगाने के बाद आप देख सकते हो कि मेरी नेट भी फिक्स हो गई है। और अब मैं इसमें लगाऊँगी फ्लावर्स। और अब मैं फ्लावर के लिए यूज़ कर रही हूँ रोज़, रियल रोज़ यूज़ करूँगी जो कि ब्राइड की पहली पसंद होती है। तो इस तरह से आपको फ्लावर लेना है और फ्लावर में थोड़ा सा उसका स्टेम रहना चाहिए ताकि आप उसे बॉबी पिन से सिक्योर कर सकते हो। इस तरह से बॉबी पिन लेना है, एक एक फ्लावर को आपको सिक्योर करना होगा। एक ही बार आप यहाँ पे फ्लावर नहीं यूज़ कर सकते, आपको हर एक फ्लावर में दो पिन लगाना होगा, दो पिन से सिक्योर करना होगा। तो आप समझ सकते हैं कि ब्राइडल बन बनाने में कितना टाइम लग सकता है। इस तरह से जब आप बन बनाते हो तो वो बहुत ही सुंदर दिखता है और स्मेल तो गजब की होती है। और इस तरह से फिक्स करूँगी एक एक फ्लावर्स को, आपको इस तरह से फिक्स करना है, डबल डबल पिन लगा के उसे सिक्योर करना है। और इसी वजह से मैंने नेट का यूज़ किया। जब आप फ्लावर लगा रहे हो तो आपको नेट यूज़ करना होगा ताकि वो एकदम अच्छे से फिक्स हो जाए। और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ वाइट फ्लावर, जो जिसकी खुशबू तो मुझे बहुत पर्सनली बहुत पसंद है। तो इस तरह से मैं उसे टर्न कर रही हूँ। आप चाहे तो साइड साइड से भी लगा सकते हैं, मैं इसे टर्न करके लगाती हूँ। इस तरह से लगाऊंगी और फिर उसे फिक्स करूंगी जूड़ा पिन की मदद से। चारों तरफ से आपको लॉक कर देना है ताकि वो कहीं से भी ना दिखे। इस तरह से लॉक कर रही हूँ मैं, चारों तरफ से उसे लॉक करूँगी, कहीं से कोई भी एक फ्लावर निकलना नहीं चाहिए। और चारों तरफ से लॉक करने के बाद मैं बीच में भी एक फ्लावर का यूज़ करूँगी, रोज़ फ्लावर। और आप देखना कि ये बन कितनी सुंदर लगती है, बहुत ही प्यारी बन बन के आती है। तो इस तरह से बीच में भी मैं एक फ्लावर लगाऊंगी जूड़ा पिन की मदद से। और फाइनली ये हो गई हमारी bridal bun with real rose, जो कि मैंने किया है बहुत ही पतले बालों पे। इनको टेंशन थी कि इनके बाल कैसे होगी क्योंकि इनके हेयर्स बहुत फाइन थे। और इस तरह से मैंने जो आगे के सेक्शन छोड़ा था उस पर मैं यूज़ कर रही हूँ चॉप स्टिक और कर्ल कर लूँगी। अगर आपके पास चॉप स्टिक नहीं है तो आप कर्लर का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से कर्ल्स करने के बाद हो गई हमारी bridal hairstyle कंप्लीट। और आप देख सकते हो आगे के हेयर, दो हेयर्स को मैंने फ्लैट छोड़ा है और पीछे के हेयर्स पे मैंने चॉप स्टिक यूज़ किया है। और इस तरह से यूज़ करने के बाद पूरे सेक्शन पे मैं स्प्रे करूँगी और फिर से थोड़ा सा नीट कर लूँगी हेयर्स को, ताकि जो भी बेबी हेयर्स है टीका वीका लगाने के बाद जो भी निकल जाते हैं थोड़ा सा वो सेट हो जाए और सेट होने के बाद हमारी हेयर जो है ब्राइड की हेयर बहुत नीट एंड क्लीन दिखे। तो इस तरह से हम करते हैं real bridal hairstyle पतले बालों पे विथ रियल फ्लावर्स। तो होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई होगी तो चैनल को ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय माता दी फ्रेंड्स।